Hello friends, movie के स्टार्ट में हमें एक फैमिली की पिक्चर्स दिखाई जाती हैं। फिर उसी घर में सीढ़ियों के पास किसी आदमी का शैडो दिखाया जाता है। फिर हम देखते हैं कि एक बच्ची नींद से उठती है और कमरे से बाहर देखकर पूछती है कि कोई है। तभी उसके कमरे के बाहर से एक साया गुजरता है और वो बच्ची भागकर अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर देती है। तभी एक आदमी उसके कमरे में आकर उसके पास बैठ जाता है और उसे कहता है कि अभी तुम कुछ नहीं बोल पाओगी, सांस भी नहीं ले पाओगी, मुझे बद्दुआ मत देना, हो सकता है ये बद्दुआ तुम्हें ही लग जाए। फिर उसे कहता है कि अब तुम सांस ले सकती हो एला। फिर वो बच्ची उससे पूछती है कि आपको मेरा नाम कैसे पता है? तो वो उसे कहता है कि मैं इसके अलावा भी बहुत कुछ जानता हूँ। तभी वो आदमी उसका गला पकड़ लेता है और वो बच्ची नींद से उठ जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि वो बच्ची ख्वाब देख रही थी। तभी वो आदमी फिर से आता है और उसे गर्दन से उठाकर चौक करने लगता है और उसे कहता है कि अपने बाप के बारे में एक बात सुनना चाहोगी। और तभी एक आदमी जिसका नाम थियो है नींद से उठ जाता है, जो कि एला का फादर है, और वो ये सब ख्वाब देख रहा होता है। फिर वो एला के कमरे में जाता है और एला को चेक करता है और फिर कोई मेडिसिन खाकर सो जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें एक लेडी सुजैना, जो कि एला की मदर है, स्विमिंग करते हुए दिखाई जाती है। फिर वो पूल से बाहर आती है और कॉल पे बात करती है। तभी नेक्स्ट सीन में हम एला को उसके पेरेंट्स के साथ हाइड एंड सीक खेलते हुए देखते हैं। सीन शिफ्ट होता है तो हमें पता चलता है कि सुजैना एक एक्ट्रेस है और वो इस वक्त शूटिंग पर है और थियो वहाँ उससे मिलने आता है, लेकिन कोई उसे सुजैना से मिलने नहीं देता। फिर शूटिंग ख़त्म होने के बाद सुजैना आकर उससे सॉरी करती है और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि वे ऑनलाइन किसी घर की बुकिंग करते हैं। तभी वो लोग उस घर की तरफ जाते हुए दिखाए जाते हैं। तो एला अपने फादर से पूछती है कि डैड आप बूढ़े हैं तो आप मॉम से पहले मर जाएंगे, जिससे हमें पता चलता है कि थियो और सुजैना की एज में काफ़ी डिफरेंस है। तभी वो उससे कहता है कि ऐसा नहीं है, कोई भी पहले मर सकता है। तभी अचानक उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट होने लगता है, लेकिन वो बच जाते हैं। फिर थियो सुजैना की जगह ड्राइव करता है और फिर वो लोग उस घर पहुंचते हैं। घर देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, वो देखकर काफ़ी खुश होते हैं। फिर वो घर के अंदर जाते हैं और सुजैना फ़ोन पर सिग्नल ढूंढने लगती है। अगले सीन में एला अपने हाथों से अंधेरे में परछाई बनाकर खेल रही होती है और तभी उसे एक आदमी की परछाई नज़र आती है और वो उसे देखकर डर जाती है। फिर उसका फादर उसके पास आता है और वो उसे परछाई के बारे में बताती है, लेकिन उसकी बात पर ध्यान ना देकर वो उसे सुला देता है। फिर वो सुजैना के पास जाता है और उसे बताता है कि नीचे का थर्मोस्टेट ख़राब है, जिससे नीचे काफ़ी ठंड हो जाएगी। तो वो उससे पूछती है कि ऊपर का ठीक है? तो वो उसे कहता है कि हाँ ठीक है, और उसे घर के ओनर को बुलाने का कहता है और उसे सॉरी करता है कि मैं तुम्हें काफ़ी परेशान करता हूँ। तो वो उससे कहती है कि किसी को पता नहीं चलेगा कि तुम यहाँ हो। तो वो उसे कहता है कि मैं बस उस सिचुएशन का सामना नहीं करना चाहता, जिससे हमें पता चलता है कि उनकी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ है जिसका वो सामना नहीं करना चाहता। तभी एला उनके कमरे के बाहर उनकी बातें सुन रही होती है और जैसे ही उसका डैड उसे देखता है तो वो अपने कमरे की तरफ भाग जाती है।
थियो नीचे की लाइट्स बंद करने के लिए जाता है तो उस वक्त रात के 10:34 का टाइम दिखाया जाता है, लेकिन जब वो नीचे की सब लाइट्स ऑफ करके ऊपर जाता है तो एक कमरे की लाइट खुद ब खुद जल जाती है। और जब वो अपने कमरे में पहुंचता है तो वो देखता है कि सुजैना सो गई है। तो वो उससे पूछता है कि तुम इतनी जल्दी कैसे सो गई हो? तो वो उससे पूछती है कि तुम इतनी देर से कहाँ थे? तभी वो लाइट्स ऑफ करके सो जाता है। तो हमें टाइम दिखाया जाता है तो रात के तकरीबन 3:15 बज रहे थे, जबकि थियो कुछ मिनट बाद ही लाइट्स ऑफ करके ऊपर अपने कमरे में आ गया था। सुबह थियो ख्वाब में एक आदमी और एला को डरावनी हालत में देखता है और तभी उठ जाता है। तो वो उसे साइड टेबल पर सुजैना का एक नोट मिलता है कि वो लोग वॉक पर गए हैं, थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे। फिर वो अपनी डायरी में कुछ लिखने लगता है। फिर दिखाया जाता है कि एला अपनी मोम से पूछती है कि डैड से लोग इतनी नफ़रत क्यों करते हैं? तो वो उसे बताती है कि जब मैं और तुम्हारे डैड मिले थे तो उनकी पहले से शादी हो चुकी थी, तो उनकी वाइफ की बाथ टब में डूबकर डेथ हो गई थी, जिसका इल्ज़ाम लोगों ने उन पर लगाया। तो वो उससे पूछती है कि क्या वाकई डैड ने उनको मारा था? तो वो कहती है कि बिल्कुल नहीं, उन्होंने नींद की गोली खाई थी जिसकी वजह से वो टब में डूब गई थी और वो उठ नहीं सकी। क्योंकि तुम्हारे डैड काफ़ी अमीर और मशहूर थे तो काफ़ी लोग उनके केस में इंटरेस्टेड थे और उन्हें सज़ा देना चाहते थे। तो एला पूछती है कि केस में क्या हुआ? तो वो बताती है कि वो बेकसूर साबित हुए और वो छूट गए। फिर थियो गाड़ी से टाउन में कुछ चीज़ें ख़रीदने एक शॉप में जाता है। शॉप का ओनर काफ़ी अजीब था और उससे पूछता है कि तुम पहाड़ी पर उस घर में रह रहे हो, क्या अभी तक तुम्हारे साथ कुछ हुआ है? तो वो उससे पूछता है कि क्या तुम उस घर के ओनर स्टेटलर से मिले? तो वो उसे बताता है कि नहीं, हमने ऑनलाइन बुकिंग की थी। फिर थियो सामान की पेमेंट करता है और उस आदमी से चेंज मांगता है तो वो उसे ट्राई एंगल शेप का एक स्केल देता है। बाहर जाता है तो उसकी गाड़ी के पास एक बूढ़ी औरत खड़ी होती है और उससे पूछती है कि तुमने वो घर कैसे ख़रीदा? तो वो उसे बताता है कि मैं इस घर के ओनर से कभी नहीं मिला, हमने ऑनलाइन बुकिंग की है। तो वो उससे पूछती है कि क्या तुमने उस घर के ओनर को देखा है? तो वो उसे कहता है कि नहीं। तभी वो उसे कहती है कि लेकिन उसने तुम्हें देख लिया, और फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर वो सामान लेकर घर जाता है तो एला उससे कहती है कि मुझे अफसोस है जो आपके साथ हुआ। तो वो सुजैना पर गुस्सा करता है कि ये मेरी कहानी थी, मैं खुद एला को बताना चाहता था। फिर रात को वो डिनर कर रहे होते हैं तो सुजैना थियो से नाराज़ थी और किचन में जाकर किसी से मैसेज पर बात करने लगती है, जो कि थियो देख रहा होता है। तभी वो कमरे में आते हैं और सुजैना अपना फ़ोन चेक करके नहाने चली जाती है। तो थियो उसके मैसेज चेक करता है लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता। फिर वो उसका टैबलेट और लैपटॉप भी चेक करता है लेकिन उसे उसमें भी कुछ नहीं मिलता। फिर वो सुजैना के बाहर आने पर उसको सॉरी करता है। फिर रात को उसे नींद नहीं आ रही होती तो वो उठ जाता है और नीचे स्टडी रूम में जाकर बैठ जाता है और उसकी आंख लग जाती है।
फिर वो अपनी डेड वाइफ को ख्वाब में देखता है तो उसकी आंख खुल जाती है। फिर वो अपनी डायरी खोलता है तो उसे you should leave and go now लिखा हुआ नज़र आता है। फिर वो पीछे मुड़ के देखता है तो सामने खिड़की में उसका रिफ्लेक्शन उसे ही देख रहा होता है। फिर उसे पीछे से एक आवाज़ आती है। वो बाहर आके देखता है तो उसे कुछ नहीं मिलता। फिर उसे वहाँ पे सीढ़ियाँ नज़र आती हैं तो वो वहाँ से बेसमेंट में जाता है। तभी हमें उसके पीछे से एक बच्चे का गोश्त गुजरता हुआ दिखाई देता है। फिर वो वहाँ पे आवाज़ लगा के पूछता है कि यहाँ कौन है। फिर उसे वहाँ पे कुछ तस्वीरें नज़र आती हैं। वो एक तस्वीर देखता है जो कि एला और उसकी होती है। फिर उसे थोड़ी दूर एला का टॉय मिलता है और पास एक कमरे में एला की डेड बॉडी पड़ी होती है जो कि काफ़ी बुरी हालत में होती है। तभी वो शीशे की एक बोतल तोड़कर अपना बाजू काटता है और साथ कहता है कि ये सिर्फ एक ख्वाब है और फिर अपनी गर्दन में शीशा मारता है कि तभी उसकी आंख खुल जाती है और सुजैना उससे कहती है कि मैंने भी एक बहुत बुरा ख्वाब देखा है। फिर वो दोनों नीचे स्टडी रूम में जाते हैं तो वो उसे बताता है कि रात को यहाँ एक और दरवाज़ा था जिससे वो नीचे गया था और नीचे एक पूरा घर था। तभी वो उससे पूछता है कि क्या तुम्हें यहाँ सही लग रहा है, तो वो उसे कहती है कि नहीं। फिर दिखाया जाता है कि वो जाने की तैयारी कर रहे होते हैं और वो जाने से पहले एला और सुजैना बाहर खेल रही होती हैं। तभी थियो उन्हें घर के अंदर से देखता है और सुजैना को मैसेज करता है तो वो देखता है कि सुजैना का मोबाइल अंदर है और वो बाहर भी सुजैना के हाथ में मोबाइल देखता है और वो उससे पूछता है कि ये तुम हो, तो वो मैसेज उसके अंदर पड़े हुए मोबाइल पर शो होते हैं। तभी वो स्टडी रूम में आता है और अपनी डायरी को देखकर कहता है कि ये कोई ख्वाब नहीं था और फिर उसे डायरी के नेक्स्ट पेज पर you should have left but now it's too late लिखा हुआ नज़र आता है। फिर वो बाहर आता है और सुजैना को उसका मोबाइल देकर पूछता है कि दो मोबाइल रखने में काफ़ी मुश्किल होती होगी, तो वो उसे हाँ कहती है। तभी वो उससे मैक्स का पूछता है कि वो यहाँ इस घर में है, तो वो उससे कहती है कि नहीं, वो न्यूयॉर्क में है। तो वो कहता है कि मेरी डायरी में वो सब कुछ किसने लिखा, तो वो उससे कहती है कि मुझे नहीं पता। तो वो उसे यहाँ से जाने का कहता है। तो वो ये कहती है कि मैं एला को साथ लेकर जाऊँगी, लेकिन वो उसे मना कर देता है और वो वहाँ से चली जाती है। फिर थियो एला को लेकर घर के अंदर चला जाता है और सुजैना थोड़ी दूर जाकर गाड़ी में रोने लगती है। फिर दिखाया जाता है कि एला घर के अंदर स्कूटर चला रही होती है और उसका फादर उसे मना करता है। तभी स्कूटर चलाते हुए शेल्फ से गिलास गिर जाता है तो वो डरते हुए सॉरी बोलती है। फिर उसका डैड उसके पास आता है तो वो उससे पूछती है कि मोम कब आएगी, तो वो कहता है कि वो गाड़ी लेकर कल आएगी और हम यहाँ से चले जाएंगे। फिर वो वहाँ पे किसी के पानी से बने हुए पाँव के निशान देखता है और उसी ट्रायंगल से उन्हें मापता है जो उसे शॉपकीपर ने दिया था। तभी वो उस कमरे को अंदर और बाहर से मापता है तो उसे पता चलता है कि ये कमरा बाहर से अंदर की निस्बत 5 फीट लंबा है। तो एला उससे पूछती है कि ऐसा कैसे हो सकता है। तभी एला अंदर अपना कोट पहनने जाती है और वापस बाहर नहीं आती। फिर उसका फादर उसे ढूंढने लगता है लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलती। तभी हमें एला को नीचे बेसमेंट में दिखाया जाता है और वो अपने डैड को आवाज़ें दे रही होती है।
तभी थियो एक कमरे से बाहर निकलता है तो वो वापस लिविंग रूम में पहुंच जाता है और फिर वो लाइब्रेरी आता है तो उसे फिर वही बेसमेंट वाला तीसरा दरवाज़ा नज़र आता है और वो बेसमेंट में चला जाता है। तभी एला एक कमरे में पहुंचती है तो उसे वहां बाथ टब में एक लेडी लेटी हुई नज़र आती है। वो उससे पूछती है कि क्या आप ठीक हो। तभी वो लेडी टब से हाथ बाहर निकालती है तो एला डर के पीछे हट जाती है और उसके सामने एक आदमी आ जाता है जो उसे कहता है कि तुम्हारा चेहरा कितना मासूम है और तुम्हारे डैड कितने लकी हैं। तभी एला वहाँ से भाग जाती है और अपने डैड को आवाज़ें लगाती है तो उसका डैड एक दरवाज़ा तोड़कर निकलता है तो वो वापस लिविंग रूम में पहुंचता है जहां एला सीढ़ियों पर बैठी रो रही होती है। तो वो उसे गले लगाता है और फिर उससे कहता है कि अब हम एक दूसरे की नज़रों से दूर नहीं होंगे। फिर वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारी मोम को कॉल करता हूँ, वो हमें पिक कर लेगी, लेकिन उसका मोबाइल बंद होता है तो वो उससे वॉइस मेल छोड़ देता है कि ये मिलते ही फ़ौरन कॉल करना, बिल्कुल भी देर मत करना। फिर वो टाउन में उसी शॉपकीपर को कॉल करता है और उसे एक टैक्सी भेजने को कहता है, लेकिन वो उसे कहता है कि यहाँ टैक्सी नहीं मिलती। फिर वो थियो से पूछता है कि क्या तुमने ट्रायंगल को ट्राई किया, तो वो उसे हाँ कहता है और पूछता है कि ये कैसा घर है। तो वो उसे कहता है कि इस घर से पहले वहाँ एक और घर था और उस घर से भी पहले यहाँ एक टावर था और ये एक लेजेंड का है और डेविल सॉल्स को रखने के लिए टावर बनाता है तो गॉड इसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं और डेविल उसे फिर से बना लेता है। फिर वो उसे बताता है कि कुछ ख़ास लोग ही ये जगह ढूंढते हैं या ये जगह उन्हें ढूंढ लेती है। तो थियो उसे कहता है कि हमें यहाँ से निकलना है। तो शॉपकीपर उसे कहता है कि ये मेरे बस में नहीं और फ़ोन रख देता है। तभी उसे एक डेविल की आवाज़ आती है जो उसे कहता है कि मैं यहाँ हूँ और हमेशा यहाँ ही होता हूँ। फिर उसे वहाँ सामने दीवार पर काफ़ी लोगों की तस्वीरें नज़र आती हैं जो वहाँ पहले रह चुके थे। फिर वो एला को जैकेट पहनाता है और उस घर से निकल जाते हैं। तभी एला पीछे मुड़कर देखती है तो उसे घर में कोई खड़ा नज़र आता है। वो अपने डैड को बताती है तो उसे भी वो परछाई नज़र आती है। फिर वो एला को उठाकर चल पड़ता है। रास्ते में उन्हें अजीब तरह की आवाज़ें आती हैं। वो अपने डैड से पूछती है कि क्या आपको रास्ता पता है, तो वो कहता है कि गांव जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है। फिर चलते हुए एला अपने डैड से कहती है कि मुझे बहुत ठंड लग रही है, मुझे इतनी ठंड कभी नहीं लगी। तो उसका डैड उसे कहता है कि मुझे लाइट्स नज़र आ रही हैं, हम बस पहुंचने वाले हैं। और फिर थोड़ी दूर जाकर देखते हैं तो वो उसी घर के सामने खड़े थे। एला अपने डैड से कहती है कि हम तो नीचे जा रहे थे, मैं इस गंदे घर में कभी वापस नहीं जाऊंगी। तो थियो उससे कहता है कि हम सारी रात ठंड में बाहर नहीं रह सकते, सुबह तुम्हारी मोम हमें लेने आ जाएगी। फिर वो घर के अंदर चले जाते हैं। फिर एला अपने डैड से पूछती है कि क्या आप मोम से अब भी प्यार करते हैं, तो वो हाँ कहता है। फिर वो पूछती है कि क्या मुझसे भी, तो वो उसे बताता है कि जब मैं यंग था तो मुझे सब कुछ बहुत जल्दी मिल गया था, तो मैं यही भूल गया था कि मैं कौन हूँ और मैं वो बन गया जो मैं नहीं था। मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ बहुत जल्दी और आसानी से आ गया, सिवाय तुम्हारे। तुम इन सब से बिल्कुल अलग हो, तुम्हारे लिए मैंने इंतज़ार किया। तो एला उससे पूछती है बूढ़े होने तक का, तो वो हंसता है और कहता है कि नहीं, मैं इतना भी बूढ़ा नहीं हूँ। और फिर रोने लगता है और कहता है कि मैं तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ। फिर एला अपने डैड को I love you बोलती है तो वो एला को किस करता है और लाइट्स ऑफ करके दोनों सो जाते हैं। तभी फ्लैश बजता है और कोई उनकी तस्वीर खींचता है। तभी वॉशरूम में पानी की आवाज़ से उसकी आंख खुल जाती है तो वो वहाँ देखने जाता है और वॉशरूम का दरवाज़ा बंद हो जाता है। जब वो दरवाज़ा खोलता है तो वो घर की बेसमेंट में होता है। वहाँ उसे एक बाथ टब में पानी भरता हुआ नज़र आता है कि तभी एक डरावनी औरत उस पर हमला कर देती है और उस पर वॉमिटिंग करती है। और फिर वो भागता हुआ ऊपर आता है और स्टडी रूम में आता है तो वो देखता है कि वो खुद वहाँ बैठकर अपनी डायरी लिख रहा है। ये वही सीन होता है जहाँ ये स्टार्ट में बैठकर डायरी लिख रहा होता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये एक तरह के टाइम लूप में फंसा हुआ है। फिर वो डायरी में लिख देता है you should have left and go now. और फिर वो बाहर आता है और शुरू वाले सारे सीन देखता है जब वो इस घर में आए थे। फिर वो ऊपर एला के पास जाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन ऊपर नहीं जा पाता। फिर वो बहुत कोशिश के बाद ऊपर जाता है और एला को ढूंढने लगता है। फिर वो खिड़की से सुजैना को आते हुए देखता है और उसे आवाज़ लगाता है, लेकिन घर में वो खुद सुजैना के साथ एंटर होता है और तभी वो उस घर की बेसमेंट में पहुंच जाता है और वहाँ वो एक आदमी को देखता है और उससे पूछता है कि तुम स्टेटलर हो? तो वो थियो को कहता है कि मेरे बहुत सारे नाम हैं और बहुत सारे चेहरे हैं और बहुत सारे घर हैं। थियो उससे एला का पूछता है तो वो उससे कहता है कि तुम वहाँ हो जहाँ तुम्हें होना चाहिए था और कहता है कि बहुत अरसे से इस कमरे को तुम्हारा इंतज़ार है। तभी उसे एला की आवाज़ आती है तो वो उस आदमी को एला को छोड़ देने का कहता है। वो आदमी थियो से कहता है कि तुम बहुत खुश नसीब डैड हो, वो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती है। तभी वो आदमी उससे कहता है कि वो तुम्हारे साथ है और अक्सर माँ बाप का किया बच्चों को भुगतना पड़ता है। थियो उसकी स्टिक से उस आदमी को मारने लगता है और उसे एला को छोड़ देने का कहता है। तभी वो देखता है तो वो आदमी वो खुद ही होता है। वो उसे एला को छोड़ने का कहता है तो वो आदमी थियो को कहता है कि तुमने खुद ही उसे यहाँ रोक रखा है। तो थियो रोने लगता है और उससे कहता है कि ये मुझसे नहीं होगा। वो आदमी थियो से कहता है कि फिर तुम्हें पता है कि तुम्हें क्या करना है और वहाँ से गायब हो जाता है। तभी वहाँ एला आ जाती है और वो एला से माफ़ी मांगता है। तो वो उससे पूछती है कि आप मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हैं? तो वो कहता है वो ना होने के लिए जो तुम मुझे समझती हो। तो एला अपने डैड को कहती है कि आपको अब तक पता नहीं चला, मैं फिर भी आपसे प्यार करती हूँ। तो वो एला को गले लगाकर रोने लगता है। तो वो उससे कहती है कि घर जाने का टाइम हो गया है। तो थियो उसे कहता है कि तुम्हारे और तुम्हारी मॉम के लिए। तभी बाहर सुजैना आ जाती है तो वो एला को गाड़ी में बिठा देता है। सुजैना उससे पूछती है कि क्या तुम हमारे साथ नहीं चल रहे? तो वो उसे कहता है कि मुझे जाने नहीं देगा और अगर तुम मेरे साथ होगी तो तुम्हें भी नहीं जाने देगा, मुझे यहीं रहना होगा। और फिर उसे I love you कहता है। तो वो उसे गाड़ी में बैठने का कहती है। तो वो उसे बताता है कि मैंने अपनी फ़र्स्ट वाइफ को मारा था, मैंने उसे डूबने दिया, मैं उसे बचा सकता था लेकिन मैंने उसे नहीं बचाया और उसे मरते हुए देखता रहा। और उसे कहता है कि मुझे अब यहीं रहना है, मैं भाग नहीं सकता।
फिर सीन शिफ्ट होता है तो हमें उस घर की दीवारों पर बहुत से लोगों की तस्वीरें लगी दिखाई जाती हैं। फिर एक आदमी वॉइस ओवर में बताता है कि इस घर में लोग हमेशा से रह रहे हैं, कुछ वहाँ से जाते नहीं और कुछ ख़ास लोग वो जगह ढूंढ लेते हैं या इससे बिल्कुल उल्ट वो जगह उन्हें ढूंढ लेती है। और फिर लास्ट में उस घर को दोबारा रेंट के लिए अवेलेबल दिखाया जाता है और यहीं पर मूवी एंड हो जाती है। Thanks for watching.